अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ काले धागे वाला मोहब्बत का बेहतरीन अमल। देख लीजिए, ये मेरे हाथ में काला धागा है। मोहब्बत में आपको कोई भी मसला है, प्यार में परेशानी हो रही है, तो आप इस अमल को कर ही लीजिए। ये बहुत ही ताकतवर अमल है जिसको करते ही तीन दिन के अंदर आपका काम पूरा हो जाएगा। जिसके लिए आप अमल करेंगे वो आपके पास होगा, चाहे वो आपको कॉल करके आपसे कांटेक्ट करे या आपके पास खुद चल कर आए। बस आप इस अमल को ध्यान से देखकर कर लें, इंशाअल्लाह मोहब्बत में कामयाबी हासिल होगी। और प्यारे नाजरीन, अगर आप अमल ख़ुद करना नहीं चाहते, किसी और से अमल कराना चाहते हैं, तो उसकी भी परेशानी नहीं है, क्योंकि लगातार स्क्रीन पर जो है वो मौलाना साहब का नंबर दिया जा रहा है, वो भी आपकी मदद कर सकते हैं और आपका ये जो अमल है वो कर सकते हैं। बिल्कुल भी परेशान मत होइए। इस परेशानी का आप हल इस तरह निकलवा सकते हैं, उनसे कांटेक्ट करके, उनको कॉल करके, बात करके अपनी मोहब्बत का, अपनी परेशानी का हल निकलवा सकते हैं। लगातार स्क्रीन पर मौलाना साहब का नंबर जो है वो दिखाया जा रहा है, आप उन्हें कॉल कर लें ताकि जो आपकी परेशानी है वो सारी दूर हो जाए। मोहब्बत का मसला है, शादी का मसला है, कारोबार का मसला है, चाहे कोई भी दुनिया का मसला हो आपका, इंशाअल्लाह वो आपकी जो परेशानी है बिल्कुल दूर कर देंगे। लेकिन एक बात आपको और ध्यान रखना चाहिए कि दुनिया के चाहे आप किसी भी कोने में हैं, आप उनसे बात करके अमल करवा सकते हैं। अगर आप खुद से ये नहीं कर पा रहे हैं और आप सोच रहे हैं मैं क्या करूं, मुझसे ये नहीं हो रहा है, तो आप इसके बारे में बिल्कुल परेशान ना हों। हमारे मौलाना साहब आपका ये अमल करेंगे और आपकी सारी परेशानी इंशाअल्लाह ज़रूर दूर हो जाएगी। आपको इस धागे को बनाकर सूरह फातिहा पढ़ लेनी है, यानी कि धागा है, इसमें गांठ मार लें आप, सौ गांठें मार लें या पचास गांठें मार लें, इसकी कोई पाबंदी नहीं है। फिर उसके बाद आपको इस धागे को अपने हाथ में लेना है और इस पर यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन यानी कि सूरह फातिहा इक्कीस मरतबा आपको पढ़नी है। फिर पढ़ने के बाद इस धागे पर तीन मरतबा फूंक मार लेनी है, ऐसे तीन बार फूंक इसे मार लेनी है। और जब इस काले धागे पर फूंक मार लेंगे, फिर फूंक मारने के बाद फ़ौरन आप इसको अपने पैर में बांध लीजिए, अपनी पिंडली में बांध लीजिए। और फिर तीन दिन के बाद जब आप इस अमल को कर लेते हैं तो आप इसका रिज़ल्ट ख़ुद महसूस करेंगे। आपको पता चल जाएगा कि कितना ताकतवर अमल है ये। तीन दिन होते ही या तो आपको आपके महबूब का, आपके प्यार का, जिसके लिए आप अमल कर रहे हैं, उसकी कॉल आ जाएगी, उसका फ़ोन आ जाएगा, या फिर उसका व्हाट्सएप पर मैसेज आ जाएगा।
आपसे आपकी मोहब्बत, आपके प्यार की बात हो जाएगी। वो आपसे हर तरीक़े से मिलने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन आपको बता दूं, इस अमल को गलत तरीक़े से इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, आपको अगर अमल करना है तो सिर्फ हमारी बातों पर ध्यान दें, जो हमने बताया सिर्फ उस पर ही अमल करें, या फिर लगातार स्क्रीन पर नंबर शो हो रहा है मौलाना साहब का, उनसे बात करें, वो आपकी सारे परेशानियों का हल आपको देंगे। किसी भी दिन आप ये अमल कर सकते हैं, इसका कोई दिन मुतय्या या मुकर्रर बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन जिस दिन भी करेंगे मगरिब के बाद ही करेंगे, यानी तकरीबन सात बजे के बाद करना है और सुबह के सात बजे के बीच में ये अमल करना है। ये बहुत ही आसान और आजमाया हुआ अमल है। इसको करने के बाद आप इसका कमाल अपनी आंखों से इंशाअल्लाह ज़रूर देखेंगे। अमल करने के लिए आपको इजाज़त लेना ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करें और अपना नाम लिखकर हमें बता देना है कि हम इस अमल को कर रहे हैं, ताकि हम आपके लिए दुआ कर दें और आपका काम आसान हो जाए। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।